आज हम बनाएंगे दाल मखनी घर पर, बहुत ही स्वादिष्ट वैसी दाल मखनी जैसा हम लोग रेस्टोरेंट में ढूंढते हैं खाने के लिए, ढाबों पर जाते हैं खाने के लिए और बहुत महंगे दामों में मिलती है और जिसका स्वाद एकदम ज़बरदस्त होता है। दाल मखनी को बनाने के लिए एक कप साबुत उड़द, साबुत राजमा और चने की दाल चाहिए होगी। तो उड़द हमने ले लिया है एक कप और उससे आधा कप मैंने लिया है राजमा, इस कप से मेज़र करके लिया है और राजमा का आधा हमने ले लिया है चना। इस तरीके से आप क्वांटिटी रखिएगा, या तो आप ऐसा कर लीजिए कि कि इस कप से आप एक कप उड़द की दाल ले लीजिए और छोटे कप से आप राजमा ले लीजिए। अगर इससे छोटा कोई कप हो तो उससे चना ले लीजिए। इस तरीके से हमें इन दालों को भिगो देना है। तो राजमा और उड़द को हमने पूरी रात के लिए भिगो के रखा है। चने की दाल दो तीन घंटे में आराम से फूल जाती है। कुछ खड़े मसाले ले लेंगे। काली मिर्च है, एक बड़ी इलायची है, एक चक्री का फूल है, एक टुकड़ा दालचीनी का है और तीन हमने लिया है यहाँ पे छोटी वाली इलायची, एक जावित्री, दो चम्मच हमने चाय पत्ती लिया है। अब यहाँ पे थोड़ा सा एक चम्मच के करीब जो है छोटे चम्मच से शाह ज़ीरा ले लिया है। ये जीरा नहीं है, शाह ज़ीरा है। इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है दाल मखनी में। इन मसालों को हमें किसी मसलन क्लॉथ में डाल लेना है और उसके बाद में इसको बांध कर पोटली तैयार कर लेनी है। चाय पत्ती आप ज़रूर ऐड करिएगा, इससे आपकी दाल का कलर बिल्कुल रेस्टोरेंट की तरह आएगा। उसके बाद इन दालों को हमें क्या करना है, कुकर में डाल देना है। सारी दाल इकट्ठा कुकर में करके डाल देंगे। उसके बाद इसको मिक्स कर देंगे। अब हमने जित जिस क्वांटिटी में दाल लिया है उसी क्वांटिटी में हमको पानी ऐड करना है। तो अगर आपने डेढ़ कप दाल लिया है टोटल, तो आप उसी हिसाब से हमने जितनी दाल ली है उस हिसाब से हमने चार कप पानी ऐड कर दिया है। एक चम्मच इसमें हमने ऐड किया है कश्मीरी मिर्च, थोड़ा सा हींग और नमक ऐड कर दीजिए और उसके बाद में ये पोटली डाल दीजिए। इसके साथ ही थोड़ा सा तेल डाल दीजिए और फटाफट से ढक्कन लगाइए। ढक्कन लगाने के बाद आपको 40 मिनट आपको दाल पकानी है। दो सीटी आ जाएगी। उसके बाद आप गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर कर 30 मिनट के लिए रख दीजिएगा। 30 मिनट बाद आप देखेंगे दाल बिल्कुल आपको पक जाएगी, बिल्कुल भी गल जाएगी। देखिए मैं चम्मच से ही चला रही हूँ, अच्छे से मैश हो जा रही है। इसमें ऐसा कुछ भी नहीं, नमक आप पहले ही ऐड कर दीजिएगा तो ज़्यादा सही रहेगा, नमक आपका पक जाएगा। अब यहाँ पे गर्म पानी ऐड कर देना है। अगर दाल में पानी होता है आपके तो पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन दाल बिल्कुल सूखी है यहाँ पे तो थोड़ा सा इसको मैश करने के लिए हमको पानी की ज़रूरत पड़ेगी। तो गर्म पानी ऐड कर दिया है। जो मसाले की पोटली थी वो हमने निकाल दिया है।
अब एक मथानी छोटी सी इस तरीके से ले लीजिए या मैसर ले लीजिए, हल्के हल्के हाथों से चला के जो है दाल को मिक्स कर देना है। जैसे कि बहुत ज़्यादा सूखी अगर दाल होगी तो फ्राई करते समय हमको फिर पानी की ज़रूरत पड़ेगी और उस टाइम पर हम पानी ऐड नहीं करेंगे, जितना ऐड करना था अभी ऐड कर लीजिए। अब थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है, इसमें हमने घी डाल दिया है दो चम्मच, दो तेज पत्ते डाल दिए हैं और अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। मैं अब इसी के साथ में इसको मिक्स कर लेंगे तो आधा चम्मच से कम हम हींग डाल देंगे, आधा चम्मच कश्मीरी मिर्च और आधा चम्मच गरम मसाला। और यहाँ पे कुक्ड टोमेटो प्यूरी लिया है, दो टमाटर का हमने पेस्ट बना लिया था वो ऐड कर दिया है और दो चम्मच हमने इसमें छोटे चम्मच से टोमेटो केचप ऐड कर दिया है। ढाबे वाले, रेस्टोरेंट वाले टोमेटो केचप ज़रूर ऐड करते हैं, आप चाहे स्वीट लीजिए टोमेटो केचप या बिल्कुल जो है बिना स्वीट के मिर्चे वाला भी ले सकते हैं अगर तीखा खाते हैं तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इसका। अब यहाँ पे अगर आपको लग रहा हो कि मसाले थोड़ा ड्राई हैं तो थोड़ा सा पानी गर्म ऐड कर दीजिए, इससे बहुत जल्दी आपके मसाले भुन जाएंगे और बहुत अच्छे से जो है तेल रिड्यूस हो जाएगा। तो जैसे ही तेल सेपरेट हो जाता है इसमें हमको दाल को मिक्स कर देनी है जो हमने दाल बॉयल करके रखी है। बहुत ही आसान तरीका मैं आपको बताऊंगी आज दाल मखनी बनाने का और एकदम restaurant style dal makhani बनेगी। तो पहले थोड़ी दाल ऐड कीजिएगा, उसके बाद में सारी दाल को अच्छे से मसालों के साथ मिक्स करिए, फिर बाकी की बची दाल ऐड कर दीजिए। अब यहाँ पे हमें पानी डालकर, आपको लग रहा होगा कि दाल बहुत गाढ़ी है, तो क्योंकि हमें पानी डालकर अब दाल को नहीं पकाना है, अब रेस्टोरेंट वाले यहाँ पे दूध डालकर दाल को पकाते हैं। तो टोटल मैं यहाँ पे आधा लीटर दूध इतने दाल के क्वांटिटी में यूज़ हो जाएगा। एक कप मैंने अभी डाल दिया है और उसके बाद कंटिन्यू इसको चलाते रहना है। नमक हमने इसीलिए पहले ही दाल में ऐड कर दिया था क्योंकि दूध ऐड करने के बाद अगर आप नमक ऐड करेंगे तो दाल आपकी जो दूध है ये फट सकता है, इसलिए नमक हमेशा दाल में पहले ही ऐड कर दीजिए। अब एक कप ऐड करके हमने पका लिया था, दोबारा से फिर से एक कप ऐड कर दिया है। टोटल दो कप दूध हमने लिया है इसमें, इतनी दाल में टोटल दो कप दूध लगेगा। दूध से ही आपके दाल की कंसिस्टेंसी अच्छी होगी। पानी डालकर आपको दाल को जो है पतला या गाढ़ा नहीं करना है बिल्कुल भी, आपको दूध ही डालना है अब फ्राई करने के बाद में। तो बहुत अच्छे से इसको कंटिन्यू आपको चलाते रहना है, चलाते चलाते ही पकाना है। बिल्कुल समझ लीजिए कि इतना पकाई जाती है दाल ये कि बहुत अच्छा सा, इतना अच्छा इसका कलर आया है फ्रेंड्स कि हम आपको लाइट की वजह से अभी इस समय दिखा नहीं रहे हैं। और ये जो दोनों तेज पत्ते हमने तड़के में डाले थे इनका काम अब हो गया है। इन दोनों तेज पत्ते को निकाल कर हम बाहर कर देंगे और दाल कंटिन्यू चलाते हुए अच्छे से पकाएंगे। पंजाब में तो क्या होता है कि इस दाल को बहुत अच्छे से ढाई ढाई तीन तीन घंटे मतलब इस तरीके से जो है काढ़ा जाता है, अच्छे से पकाया जाता है।
तब जाके तैयार होती है। तो बहुत बढ़िया से दाल की कंसिस्टेंसी देखिए कितनी बढ़िया है और बहुत अच्छी, बहुत टेस्टी दाल मखनी बनती है ये। इस तरीके से आप अगर recipe step by step follow करते हुए, क्वांटिटी को ध्यान में रखते हुए बनाएंगे तो रेस्टोरेंट से भी अच्छी दाल मखनी बनेगी और आप रेस्टोरेंट से फिर कभी दाल मखनी मंगाएंगे नहीं, हमेशा घर पे ही बनाना प्रिपेयर करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, दाल मखनी इस तरीके से पक के हमारी एकदम रेडी हो गई है। अभी हम लाइट ऑफ कर देंगे और उसके बाद आपको दाल मखनी का ओरिजिनल कलर दिखाएंगे। अभी तो ये पक रही है कि कितना बढ़िया इसका कलर आया है। तो इसी तरीके से कम से कम हमको दाल फ्राई करने के बाद टोटल कम से कम 40-45 मिनट लग गए हैं दाल को पकाते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पर, क्योंकि बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पर अगर पकाएंगे तो जो है नीचे पैन से लग जाएगी। दाल को हमेशा फ्राई करने के बाद नॉन स्टिक के पैन में ही फ्राई कीजिए। लास्ट में थोड़ी सी बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती ऐड कर दिया है और थोड़ा सा हमने यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर ऐड किया है। अगर आप तीखा थोड़ा चटपटा पसंद करते हो तो काली मिर्च का पाउडर थोड़ा सा ऐड कर दीजिएगा, या नहीं पसंद करते हैं काली मिर्च खाना तो गरम पाउ-, गरम मसाला ऐड कर दीजिए। अब दाल हमारी पक गई है तो इस स्टेज पर हमको मक्खन ऐड करना है। तो यहाँ पे मैंने कम से कम 2 से 3 कप मक्खन जो है ऐड किया है। चम्मच से अगर देख लीजिए, छोटे चम्मच से तो 3 चम्मच है। अभी एक बार इसको मिक्स करके मैं देख लूँगी, तो उसके बाद दोबारा से भी मैं मक्खन का एक क्यूब ऐड करूँगी इसमें, क्योंकि शाइन थोड़ी सी कम लग रही है दाल में। मक्खन जैसे ही आप ऐड करके इसको पकाएंगी तो अच्छा, हम अगर चाहते तो दाल को फ्राई करते समय ही मक्खन से ही फ्राई कर लेते, लेकिन उसमें दाल में शाइन नहीं आ पाती है। अब बाद अगर आप बाद में मक्खन ऐड करेंगे तो दाल में बहुत अच्छी सी शाइन आती है। आप देख रहे होंगे कि मक्खन ऐड करने के बाद कितना बढ़िया शाइन आई है। इसके बाद एक क्यूब हमने मक्खन की और ऐड कर दिया है, तो टोटल कम से कम 3 से 4 क्यूब हमने मक्खन की ऐड किया है। अब ये घर का मक्खन है, मैं घर का मक्खन ऐड कर रही हूँ। अगर आप मार्केट का मक्खन ले रहे हैं साल्टेड वाला तो नमक आप उसी हिसाब से डालिएगा दाल में। बस अब दाल हमारी एकदम रेडी हो गई है पक के, मक्खन को मिक्स कर दिया है। दाल का कलर देखिए, चलिए हम लाइट बंद कर कर आपको दाल का कलर दिखाते हैं। देखिए इस तरीके की हमारी दाल जो है बनकर तैयार हो गई है और बहुत टेस्टी दाल। ये देखिए फ्रेंड्स, पककर दाल कम से कम 40-45 मिनट कंटिन्यू पकाने के बाद इतनी आधी क्वांटिटी में दाल बची है और यही वो दाल मखनी है जिसको खाने के लिए हम लोग रेस्टोरेंट में जाते हैं, जिसको खाने के लिए हम लोग ढाबों पर जाते हैं। चलिए हम आपको सर्व कर कर दिखाते हैं। तो बहुत ही टेस्टी दाल मखनी बनकर तैयार है। अगर आज की रेसिपी में आपको लगे कि हमने थोड़ी सी भी मेहनत करी है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और दाल मखनी को हमने इस तरीके से सर्व किया है रोटी और चावल के साथ। आप चाहें तो नान के साथ, मिस्सी रोटी के साथ खाइए। जब आप ये दाल मखनी बनाइए तो आप बाहर से नान ज़रूर मंगवा लीजिएगा, तब आपको असली दाल मखनी का जो है स्वाद पता चलेगा। बहुत बहुत टेस्टी है दाल मखनी ये, इसका टेस्ट बिल्कुल ज़बरदस्त है। कोई अगर हमने अपने घर में किसी को सर्व किया है जब, तो उन्होंने तो ये समझा ही नहीं कि ये दाल मखनी मैंने घर पे बनाया है, तुरंत पूछा कि किस रेस्टोरेंट से मंगाई गई है। तो इस तरीके से अगर आप भी जो है दाल मखनी को बनाएंगे तो आपके घर में भी कोई नहीं बता पाएगा कि ये दाल मखनी आपने घर पे बनाया है। इस तरीके से रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए, पूरी वीडियो को लास्ट तक देखिए, तभी आपको दाल मखनी का असली स्वाद पता चलेगा। आज की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.